So hey guys, how are you? Hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप पॉलिटेक्निक कर रहे हो तो जो जिस ब्रांच से कर रहे हो, जो ट्रेड से कर रहे हो, वो काफ़ी मैटर करता है। तो आज के वीडियो में हम यही बात करेंगे कि पॉलिटेक्निक कौन से ऐसे ट्रेड से करें जिससे आपको जॉब मिल जाएगी, या कौन सा ट्रेड पॉलिटेक्निक का बेस्ट है। और पहली बार अगर आप polytechnic adda चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। गाइज, हम बात करेंगे पॉलिटेक्निक के ट्रेड के बारे में। देखो, polytechnic electrical, mechanical, civil, electronics, computer science और information technology, chemical engineering, automobile engineering, उसके बाद एआई है, बहुत सारे ट्रेड हैं। तो इन सारे ट्रेडों में डिफ्रेंशिएट करना कि हमारे लिए कौन सा ट्रेड सबसे बढ़िया है, कौन कौन से ट्रेड में मैं अच्छा कर जाऊंगा, किस ट्रेड में मेरा करियर बहुत आगे जाएगा, किस ट्रेड में हम करें तो वहाँ से हम बहुत अच्छा कर सकते हैं, इस पूरे वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। और पहली बार अगर आप देखो करियर से रिलेटेड कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, तो आप लोग डायरेक्टली मेरे से बात कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है काउंसलिंग का। तो चलिए बात करते हैं बेस्ट ट्रेड की। देखो, मेरे हिसाब से अगर मुझे बेस्ट ट्रेड चूज करने को कहा जाएगा तो मैं अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चूज करूंगा। जैसे मैं मुझे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पसंद थी, लेकिन मेरे घर वालों ने ज़बरदस्ती मेरे को इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग दिला दिया, लेकिन फिर भी मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आया। अगर आ, उस टाइम लैक ऑफ नॉलेज थी, यूट्यूब नहीं था, चीज़ें नहीं थी, अभी चीज़ें एकदम ट्रांसपेरेंट है, क्लियर है कि भाई ये चीज़ है, इस तरह से ये चीज़ हो रही है। तो आपको समझना है गाइस, आपको, आप रिस्पॉन्सिबल हो उसके लिए कि भाई किस तरह से लेके जाना। जिस ब्रांच में आपका मन लगे कि हाँ भाई इस ब्रांच में हम अच्छा कर ले जाएंगे, बहुत दूर तक कर ले जाएंगे, एक साल दो साल का मत सोचो, दस साल का सोचो, पंद्रह साल का सोचो, बीस साल का सोचो कि भाई पंद्रह साल बाद आप कहाँ होगे, बीस साल बाद हो, कहाँ होगे, क्या पंद्रह साल बाद आप, आप आपकी कार होगी आपके पास नहीं, दस साल बाद आपकी गाड़ी आपके पास होगी नहीं, घर कब होगा आपके पास। तो वो उस ब्रांच से करके आप कितना अर्निंग कर सकते हो, थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग गलती कहाँ कर जाते हैं ना, गलती वहाँ कर जाते हैं कि दूसरों का देखने लगते हैं कि भाई वो कंप्यूटर साइंस लेकर के पैसा छाप रहा, हम भी छाप देंगे। कभी ऐसा नहीं होगा। वो भाई छाप रहा, वो उस लायक था, उसका इंटरेस्ट था, इसी वजह से वो पैसा छाप रहा है। बहुत सारे लोग मैकेनिकल करके छाप रहे हैं, बहुत सारे लोग इलेक्ट्रिकल करके छाप रहे हैं पैसा। तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि भाई आप अगर पैसा अर्न करना चाहते हो तो किस तरह से अर्न करोगे, किस तरह से चीज़ें होंगी, किस तरह से चीज़ें काम करेंगी, ये सारी चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं जानोगे कि भाई क्या-क्या चीज़ आपको चाहिए, क्या-क्या चीज़ें करनी है, तो आपका करियर शायद आगे नहीं बढ़ पाएगा, आप वहीं स्टॉप हो जाओगे और फिर नए डायरेक्शन में नहीं जा पाओगे। ठीक है, तो ऑब्वियसली देखो, ब्रांच चूज करते हुए बहुत सावधानी देना है। पूछो सबसे ब्रांच के बारे में, ब्रांच के स्कोप के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। ब्रांच कितना दूर तक जाएगा, नहीं तो वही है ना, प्लस और माइनस हर ब्रांच के हैं, ऐसा नहीं कि कोई ब्रांच के माइनस पॉइंट ही नहीं है। कंप्यूटर साइंस का एग्जांपल दे देता हूँ। जब हम लोग कंप्यूटर साइंस की दुनिया में आए तो बहुत अच्छा चल रहा था। उससे दो साल चार साल पहले कंप्यूटर साइंस सत्यम कंपनी डूब गई थी इंडिया में, कई और स्टार्टअप कंपनियां डूब गई थी इंडिया में। लोग सीएस लेने से डरते थे, ब्रांच खाली रहते थे। हमारे यहाँ कितने लोगों को ज़बरदस्ती कंप्यूटर साइंस और IT दिया गया कि इनकी तो नौकरी नहीं लगती है, ये तो ऐसे ही हैं, अमेरिका में ही इनके लिए जॉब है, इंडिया में नहीं है। वक्त और टाइम देखो कैसे बदला, डिजिटलाइजेशन हुआ, पूरा शिफ्टिंग हो गया, पूरा मॉडर्न ट्रेंड तरीके से चेंज हो गया। तो आप देखो ना कि कितना बदलाव हो गया है इंजीनियरिंग सेक्टर में, कितनी ज़्यादा चीज़ें चेंज हो गई है। तो उसी तरह से ब्रांच आप जब भी चूज करो दस साल देख करके कि भाई हाँ इस ब्रांच में कौन सा एवरग्रीन ब्रांच हमेशा आ, आ, कुछ ट्रेड हैं जो एवरग्रीन रहे हैं, जिसमें आप कोर इंजीनियरिंग हमेशा एवरग्रीन रहा है, लेकिन प्लस माइनस उठक पटक ज़्यादा रही है। लेकिन इंटरेस्ट आप मत खोइएगा। इंटरेस्ट आपका है कि भाई हमारा इस ब्रांच में मन है, इस ब्रांच में हम जाना चाहते हैं, इस ब्रांच में हम अच्छा कर पाएंगे, ये ब्रांच हमारे लिए बहुत बेटर है, तो उस ब्रांच में एडमिशन लीजिए, दूसरे के बहकावे में मत आइए। वीडियो में इतना ही। होप गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगी। जो लोग Telegram पे देख रहे हो वहाँ पे भी ज्वाइन करो। जिनको करियर काउंसलिंग चाहिए, मेरे से बात करनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, एक बार जा करके वहाँ देखें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.